अब देखिएगा कि 25, 25 में देखिएगा कि सो that कि ए अपने को शो करना है क्या है कि देखिएगा कि A union B equal to, देखिए ये तो show that A union B equal to A intersection that implies कि ए इक्वल टू बी है, ठीक है। अब देखिएगा कि हमने क्या पढ़ा है कि दो डेफिनेशंस पढ़ी हैं, देखिएगा कि ए इक्वल टू बी, ठीक है, कि ए इक्वल टू बी क्या होता है, दो सेट है जो कि इक्वल है, इक्वल कब होंगे, जब उसके अंदर एग्जैक्टली इक्वल एलिमेंट्स आएंगे, ठीक है, सेम टू सेम, जिनकी सेम कॉपी आए, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, इक्वल बोलते हैं भाई, इक्वल सेट। बट हमें देखिएगा कि इक्वल की एक अलग डेफिनेशन और आती है जो कि हमें प्रूविंग में काम में आती है, वो क्या है भाई, देखिएगा कि जब भी हमें देखिएगा कि जब भी दो सेट हमें इक्वल दिए हुए हैं कि ए सेट है वो इक्वल टू बी है, तो इसमें क्या होता है कि ये जब भी गिवन होता है तो if and if only condition ये आती है कि यहाँ पे यदि कोई ए सेट है, सपोज रुकिएगा, तो यहाँ से देखिएगा कि ये क्या होता है, ए होगा वो सबसेट होगा बी एंड बी होगा वो सबसेट होगा किसका, ए का। ये वाली कंडीशन हमें होल्ड करानी होती है, ठीक है। अब बाद में बात आई कि सर हम ये तो पता चल गया कि हाँ भाई ए सबसेट बी होता है, बी सबसेट ए होता है, और ये दोनों if and only if होती है। यदि ए इक्वल टू बी है तो इसका मतलब ये दोनों है, और यदि ये दोनों है तो इसका मतलब ए इक्वल टू बी है। ये हमें करना है भाई, ठीक है। तो अब आपको ये तो आ गया सर। अब हम ये पूछोगे कि सर यहाँ पे ए सबसेट है उसका क्या मतलब है, है ना। तो उसका मतलब देखिएगा कि यदि कोई देखिएगा कि ए सबसेट बी का मतलब क्या होता है भाई, कोई एक एलिमेंट है, एर्बिट्रेरी एलिमेंट ले लिया जो कि एक्स में है, जो कि ए में है, वो क्या होगा, वो अपने पास क्या होगा भाई, वो अपने पास जो एक्स है वो क्या होगा, बी में भी होगा। समझ में आया ये। अब जब भी हमें ये सपोज कि जब भी हमें ए सबसेट बी प्रूफ करना हो, यानी ध्यान में रखना कि यदि हमें ए सबसेट बी को क्या बोले, प्रूफ करने के लिए बोले, तो हम क्या करेंगे कि हम लेट करेंगे कोई एक्स एलिमेंट होगा जो कि अपने पास ए सेट में होगा, और हम देखिएगा प्रूविंग पे किस पे बल, यानी जोर किस पे, फोर्स किस पे देंगे कि जो हमने एक्स लिया है ना, यानी कि यहाँ पे तो लेट किया कि एक्स तो क्या है ए में है भाई, ये तो हमें पता हो गया कि भाई इसमें एक्स है, तो ये लेट कर लिया मान। अब जो ये एक्स है यदि ये बी में भी आ जाता है, इसका मतलब ये अपने पास जो प्रूफ है वो सही है। और यहाँ पे लेट नहीं करते भाई, ये होता ही है एक्चुअल में। यदि सबसेट है तो हम क्या करेंगे, एक्स है वो ए में है, तो then ये क्या होगा कि then we prove दैट क्या प्रूफ करेंगे कि यहाँ से जो एक्स है वो अपना क्या होगा, बी में भी होगा, यानी कि ये हमें प्रूव करना पड़ेगा। जो एक्स है जो हमने ए में लिया वो बी में भी आना चाहिए, तब हम बोल देंगे कि भाई अपना जो ए है वो सबसेट है किसका, बी का। ये ये इसी प्रकार यदि आप बी सबसेट ए को बोलोगे तो क्या बोलोगे, यानी कि ये इनकी क्या है अब जो है वो थ्योरिटिकली डेफिनेशन है जो कि प्रूविंग में काम में आने वाली है। इसी प्रकार यदि आपको कोई बोले कि आपको ज़रूरत पड़ेगी बी सबसेट ए है, ठीक है, तो आप क्या करोगे कि कोई एक एर्बिट्रेरी एलिमेंट होगा कोई वाई जो कि बी में है, तो आपको हम क्या प्रूफ करेंगे, प्रूफ दैट कि यहाँ से देखिएगा कि देन, देन वी प्रूफ कि हम प्रूफ क्या करेंगे, वी प्रूफ दैट कि जो y है वो अपने पास किस में आना चाहिए भाई, ए में भी आना चाहिए। तब हम बोलेंगे कि तब हमारा ये क्या हो जाएगा, बी है वो ए सबसेट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ये इनकी प्रूविंग करने की स्टाइल है जो कि पिछले वाले क्वेश्चन में हमें काम में आने वाले, ठीक है। तो अब देखते हैं पिछले वाले का प्रूफ। अपने को देखिएगा कि ये तो गिवन है और अपने को प्रूफ करना क्या है कि ए इक्वल टू बी है। तो देखिएगा कि प्रूफ क्या करना है भाई, सॉल्यूशन क्या है। सॉल्यूशन में गिवन तो क्या है अपने पास, देखिएगा गिवन है, ठीक है। गिवन क्या आपको यहाँ से ए यूनियन बी है जो कि गिवन है और इक्वल किसके, ए इंटरसेक्शन बी के, और हमें प्रूफ क्या करना है भाई, प्रूफ करना है कि A intersection A equal to B है। अब हम ये A equal to B proof नहीं करेंगे तो हम क्या करेंगे, वी क्या करेंगे, वी सो दैट कि हम क्या शो करेंगे, वी सो दैट क्या करेंगे कि भाई ए है वो सबसेट है बी का और एंड हम क्या करेंगे, बी है सबसेट किसका, ए का, हम ये प्रूफ करेंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि ये प्रूफ करने के लिए देखिएगा कि फर्स्ट पार्ट को हम प्रूफ करेंगे, जब ये दोनों चीज़ होल्ड हो जाएंगी तो अपने पास ए इक्वल टू बी अपने आप हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है आपको। तो अब देखिएगा कि पहले हम, तो पहले फर्स्टली वी विल प्रूफ किसको करेंगे भाई, ए सबसेट बी को करेंगे। क्लियर है यहाँ पे। तो पहले हम इसको प्रूव करते हैं भाई। तो अब क्या करते हैं भाई, उसी के अकॉर्डिंग जैसे कि हम क्या करते हैं भाई, यहाँ पे जो बीच में जो भी चीज़ें आएंगी ना, अब देखो यहाँ पे हमने एक्स माना, अब जो एक्स सपोज यहाँ पे हमने क्या माना, एक्स है जो कि ए में है, अब हमें लाना किसमें, हमें ये प्रूफ करना है, और ये प्रूफ करने के लिए जो भी मैथमेटिक्स यूज होगी यानी कि एक्स माइनस बी तक आने में, वो हमें यहाँ पे दिखानी कि हम क्या मैथमेटिक्स यूज़ कर रहे हैं। इसी प्रकार से यहाँ पे जो एक्स है वो बी में है, अब यहाँ पे जो भी मैथमेटिक्स यूज करके हम एक्स से बी से ए में आ रहे हैं वो हमें मैथमेटिक्स यहाँ पे प्रूविंग में लानी है, इतना हमें काम करना है, ठीक है। तो ये काम हमें यहाँ पे करना है। तो अब क्या करेंगे, हम वही डेफिनेशन लगाएंगे, भाई सबसेट का मीनिंग यही होता है, यदि कोई सेट, यदि कोई एलिमेंट अपना ए के अंदर है तो उसको बी में भी होना पड़ेगा, ठीक है ना। तो देखिएगा कि अब क्या करते हैं कि, कि क्या करते हैं एर कि यहाँ से a, a arbitrary a any element of set A is x, कोई भी एक एलिमेंट ले लिया जो कि क्या है अपना ए सेट का एलिमेंट है, तो इसका मतलब यदि एक्स इसका एलिमेंट है तो वो ए में बिलोंग करता है, ठीक है। और अपने को गिवन एक चीज़ है कि वो क्या है भाई, ए यूनियन बी है, वो किस में आएगा भाई, ए यूनियन बी में है, ठीक है। अब क्या है कि यहाँ से ये चीज़ तो हमें दी हुई, इसका भी हमें यूज़ तो करना है, कुछ तो दिया है ना क्वेश्चन वाले ने, जो गिवन है उसका यूज़ कहाँ करेंगे भाई। इसका मतलब यदि एक्स है वो इसमें है तो भाई एक्स क्या होगा, ए यूनियन बी में भी तो होगा, कि यूनियन का मतलब क्या होता है भाई, दोनों में किसी में एक में तो होगा, तो इसमें ए में है तो ये ए यूनियन बी तो लिख ही सकते हैं ना, ठीक है। अब देखिएगा कि ए यूनियन बी है जबकि हमें गिवन है कि भाई ये किसके इक्वल है, तो यहाँ से देखिएगा कि जो अपना अक्स है, जो अक्स है वो देखिएगा कि किसके बीच में है, वो अपने पास देखिएगा कि ये किस में आया, ए इंटरसेक्शन बी में आया। अब आपको पता है ए इंटरसेक्शन बी का मतलब ये क्या है, जो अक्स है वो किस में है, अक्स है वो अपना ए में भी है और एंड किसके अंदर है भाई, ए अपना बी के अंदर भी है, सही है। तो ए, ए अक्स है वो ए के अंदर भी है और अक्स है वो किसके अंदर है, बी के अंदर भी है। तो इसका मतलब आपको क्या मिला भाई, हमें प्रूफ करना क्या था कि भाई अपना जो ए है वो किस में आना चाहिए भाई, बी में आना चाहिए, ठीक है। तो हमें देखिए यहाँ से अपने को प्रूफ, यानी कि अब की बार क्या हुआ कि जो अक्स है वो किस में आ गया, बी में आ गया। इसका मतलब ये क्या हो गया कि भाई जो अपना ए है वो सबसेट हो गया किसका, बी का, क्योंकि हमने देखो कि ए का एलिमेंट माना है और इसको किस में दिखाया है, बी में, क्योंकि ए सबसेट बी को क्या करेंगे यहाँ पे प्रूविंग में, सॉरी यहाँ पे लिख लो कि हम क्या करते हैं कि यहाँ पे फर्स्टली क्या करते हैं, फर्स्टली जो अक्स है वो ए में लेते हैं, ठीक है, इसमें तो टेक करते हैं और then we proof प्रूफ दैट कि जो एक्स है बिलोंग टू किसमें आएगा, बी में आता है, ठीक है। तो यहाँ से पहले तो हम क्या करते हैं, एक्स बिलोंगिंग टू ए है वो तो हमने टेक किया, ले लिया, और then we proof that X है वो अपना बी में आना चाहिए। तो यहाँ से देखिएगा कि एक्स है वो बी में आया, इसका मतलब ए सबसेट हो गया किसका, बी का। यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए इसी का जो सेकंड पार्ट है वो करते हैं हम। सेकंड पार्ट में क्या है भाई कि सेकंड में, सेकंड में क्या है भाई, बी है वो सबसेट है किसका, ए। अब की बार क्या करेंगे हम, क्या लेंगे, एक अक्स लेंगे, कोई भी एलिमेंट होगा वो किसके अंदर आएगा भाई, बी के अंदर आएगा। अब हमें वही कंडीशन मैथमेटिक्स लगानी है और उसको ए में लेके आना है, ठीक है। तो हम काम क्या करने वाले हैं कि यहाँ पे हम क्या करेंगे, we work, we will work at, कि यहाँ से क्या करेंगे कि भाई अक्स तो है वो बी है जो कि हम टेक कर लेंगे यहाँ से, ठीक है, और प्रूफ क्या करेंगे, तो यहाँ से अब वी ट्राई टू प्रूफ जो अपने पास देखिएगा कि जो अक्स है वो किसमें आना चाहिए भाई, बी में आना चाहिए। बी में तो है भाई, ए में आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे ये तो अब देखिएगा कि क्या ये तो अपने को बस एक अजम से ना आपको बता रहा हूँ कि हाँ भाई हमें अक्स है कोई भी एक ले लिया भाई बी सेट का, उसको हमें ए में लाना, वो कैसे लाएँगे। तो यहाँ से देखिएगा कि हमारे पास देखिएगा कि अक्स है कोई भी एर्बिट्रेरी एलिमेंट होगा जो कि बी में तो होगा ही भाई, बी का सेट है, नॉन एम्प्टी है, कुछ ना कुछ तो उसके अंदर एलिमेंट होगा ही ना। तो वो अक्स है जो कि एर्बिट्रेरी है, यहाँ पे X is arbitrary element of set B, ठीक है, या एनी एलिमेंट समझ लो या एर्बिट्रेरी एलिमेंट समझ लो, एक ही बात है, ठीक है, यहाँ तक। तो यहाँ पे ये आए। अब देखो कि ये बी में है, अक्स तो अपना किसमें होगा भाई, ए यूनियन बी में भी होगा, सही है। अब वहाँ पे एक कंडीशन दी हुई है कि भाई ए यूनियन बी है वो किसके इक्वल है कि ए इंटरसेक्शन बी के इक्वल है, सही है। अब ए इंटरसेक्शन बी का मतलब क्या होता है, कोई भी सेट है जो कि ए में भी है और एंड जो अक्स है वो किसके अंदर है, बी में भी है। अब यहाँ से हमारा काम तो पूरा हो गया कि हमें प्रूफ करना था कि अक्स किसमें आना चाहिए, बी में। तो यहाँ से देखो अक्स किसमें आ गया, बी में आ गया। इसका मतलब कि यहाँ से कि जो अक्स है वो बी में आ गया, दैट मीन्स यहाँ से क्या हो गया कि जो अपने पास ए है वो सबसेट, देखिएगा यहाँ पे ए में आ गया। इसका मतलब यहाँ से क्या आया भाई, अक्स जो हमने ए में बी में लिया था वो किसमें आ गया, सी ए में आ गया। इसका मतलब जो बी है वो किसका सबसेट हो गया, ए का। और हमें देखिएगा कि जो फर्स्ट पार्ट है, जो यहाँ से फर्स्ट में तो ये आया इक्वेशन और सेकंड में अपने पास ये आया। तो इक्वेशन देखिए, equation, equation first and equation second, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि भाई ये क्या होगा, ए है वो सबसेट है बी का और क्या है, बी है सबसेट किसका, ए का। तो ए ये इम्प्लाई करता है किसको कि ए इक्वल टू बी होगा। यही इसका क्या है आंसर है, हैप्पी।